हेलो गाइस अगें वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल सो आज जो मैं आपके लिए फ्लैट लेगा हूं टूब एच के फ्लैट में न्यूली बिल्ड फ्लैट में सेमी पडिल फ्लैट में लोकीशन की बात करूँ तो बगवती गार्डन की लोकीशन है प्राइसिंग मै बात करूँ तो 6.9 पर आपको वीडियो के साथ साथ देता रहूंगा और मैं चीज़ बताता हूं लोकीशन की बात करूँ तो द्वारका की टच की लोकेशन है स्कूल हॉस्पिटल कॉलेजिस द्वारका के मिलेंगे वाटर की बात करूँ तो दिल्ली जलबोड का पानी है लिए इस की लाइट है और लोकेशन में आपको इस्टार्टींग वीडियो की सटार्टींग होते ही में आपको लोकेशन दिखा दो में ते बात करूँ तो तो राइसन्ग में बता हूं तो मेरी वीडियो एंड तक देखना और अगर चैनल सब्स्क्राइब ना क्या हो उत तो चैनल सब्सक्राइब कर दो और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू करना तो मैं अपनी वीडियो इन से स्टार्ट करता हूँ तो अब अपने बाहर खड़े हैं हमारा प्रेंट अलिवेशन दिखाए के पहले मारवल का आमने आप पे प्रेंट अलिवेशन रैडी किया हूँ है और प्लैट के बाहर की रोड की अमबाग करें तो पच्छिस पिट का रोड है सामने हमारा में रोड दिख रहा है पचास मिटर पे यहां से आपके मैट्रो का डिस्टेंस से रफ काम सु मिटर है तो अंदर पार्किंग में तो कि अभी काम सल रहा है हमारी बिलिंग में अधर अंदर रही है नीचे आप देख सकते हैं नीचे डाइल स्कूर्प किया हूँ है ताकि मैंटरेंस के आपको ज़्यादा पड़े बिलिंग में और शीड़न मगेरा ना आए और थोड़ी बहुत बहुत ची इनचे बनाया हुए है और यहां पर आप देख सकते हो लिप का इस पेस है अंदर वर्किंग है क्योंगे हमारी बिलिंग में भी काम चल रहा है तो आज ही है यहां पर हमारी स्टेर्स है कि इस पर हमने मार्बल की प्लोरिंग की हुई है कि इस पर आपको लिप के साथ और यह हमारे प्लैट का कोरीडोर है एक प्लैट हमारा राइट हैं और एक प्लैट हमारा लेप्ट हैं यहां पर हमने में एमसी बीदी लिए है और यह हमारा फ्लैट का गेट है जिस पर हमने ब्राउन कलर की सनमय का यहां पर यूज की विए अंदर आगे जरा हमारा प्लोर्ण रही है यह हमारा ड्राइंग रूम है प्लोर्ण की यहां पर एलेडी लाइट और कॉप लाइट का वर्क किया हुआ है अंदर आगे जरू इस जगे हमने टीव पैनल दिया हुए अपना जिसके हमने ब्राउन और वाइटलर की सनमय का लगा हुए है यहां पर शोकेस के यह बना कर सकते हो नीचे भी कबड लगना बागी ही है क्योंकि हमारा काम सब्सक्राइट में और देख सकते हो एक बाद पुरी पोर्सिलिंग का यह लेडी लाइट स्कोब लाइट का वर्क है सामने आप यहां देख सकते हो एसी के इंडोर के लिए पॉइंट दिया हुए हमने यहा पूफटॉप तक हमने टाइल सी उसकी है और एक बार दिखा लिए कितना बड़ा हमारा वाशन है इस साइट भी हमारा वाशन है यहां पर शाफ्ट दिया हुए हमने आपको पूरी प्रॉपर फिटिंग मिलेगी आपके वह हम बाद में प्रिटिंग अगरा करके देते हैं आपको आपके अगोड़िंग फिटिंग्स वगरा होज़ा दिया आपके इस जगे हम आपको चिमनी लागा के दे देंगे यह चिमनी का इस पेसे आपके यह आपने कबर्स बनाएं यह आपके समान रख सकता हूँ यहां पर हम आपके सिंक निए जगें लिखा दीजिए सिंक है आरो का इस पेस दिया हूँ यहां पर आरो आजाए आपका यहां पर आपके निच्छे टाइल्स वर्क किया हूँ हूँ यह पर आपको रोम हमारे प्रेंट में है एक रोम हमारे राइट है एक लेफ है तो पहले आपको यह वाद रूम दिखा दो कम ठीम है यह पहीं की पर जिखार्प है तहलें कह निकले पर एक लिए या पर हुआ यापट विण्डो प 되면 दिया ओर आप पर ज़िए और दिखा दो ने लेट रूट काउप तर हमने इस वोशों में भी टाइस से उसकी विए हैं फिटिंग्स की बाद करूं तो फिटिंग्स हम आपको बाद में ही करके देंगे आज यह में साथ में आपको दूसरा रूम दिखा दोओं तो हमारा यह रूम दे बाद करनी से अटाइच है हुआ हुआ है यहां पर हमने ओर सिरिक है लेदी लाइट और तॉप लैक्स का का वाकिया हुआ है यहां पर देख सकते हैं यह हमारी बाइगनीन है और यहां पर हमने विंडो दी रहे हैं सेम अमने इसी के प्रोविजन दिया हुआ यहां पर यह विंडो दी गया प्रॉक्पर यहां से आधर और इसमें पर बात करूं तो डबल गैड आपका अराम से आएगा यहां पर दृब करूं दखाई यहां पर हमने कबड दी अपने कॉपर कबड है यह विए उपर गिए हुए तो अंदर पर हैं अधर पर लगाए हैं और भाल भी हमने वाइट कि सनमाइका के साथ अल्मिरर रडी किये हैं यहां पर आप देख सकते हो और प्रेसिंग टेबल बना हुए हमने यहां पर मिरर आ रहा है आपका यह हमारे ड्रॉर्स हैं इसमें समान रख सकता हो और मैं अब आपको बालकनी दिखा लिकाए लिकाए और बालकनी में भी आप देख सकते हो अपने टायल वर्क क्या हुए है यहां पर हमने आउटओर के लिए पॉइंट दिया हुए है यहां पर आपकी वाकिंग मशीन आ जाएगी यह आप इस साइड पर रख सकते हो या उस साइड हमने दोनों जगे प्रोविजन दिया हुए दोनों जगे हमने पॉइंट दिये हुए है और बालकनी के बार करूँ तो आप देख सकते हो काफी स्पेसिवल बालकनी है कम से हम 10 फिट की तो आपको बालकनी बालकनी मिल रही है यहां पर इस्टील की रेलिंग आपको यहां पर हम देरे लाग के और नीचे आप देख सकत तो एक बार मैं आपको कौश्टिंग बता देता हूं कि की बात करूँ तो पच्छिस लाग पर मैं इस फ्लैट की कोश्टिंग रखी गी है 600 स्कूर फिट का यह फ्लैट है और आप आके देखते हो तो 650 के आराउंड आपको यह फ्लैट मिलता है और बाकी यह डिटेल्स और एक नमबर मेरा है वो भी आप नोट कर लिए 9872151068 इस नमबर पर भी आप कॉंटक्ट करके हमसे इस फ्लैट के रिगार्ण है या कोई और फ्लैट के रिगार्ण है हमसे बात कर सकते हो अगर अभी तक आपने हमारी और वीडियो ना देखे हो 1,2,3 भी है इसके की तो वो भी आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हो आपको सारी वीडियो मिल जाए हूं आप पे और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो एक बास सब्सक्राइब कर दो ताकि आपका ड्रीम होमा को मिल सके और जो भी मेरी नेक्ट वीडियो आने वाली है वो